हेल्लो प्रेंट्स वेल्कम टू अपुस कीचेन आज का रेसीपी बौधी श्वादीष्ट हरे मटर की दाल बनके रेड़ाई मेरा वीडियो हेलफू लगा तो लाइक शेयर कॉमेंट की दियो सब्सक्राइब करणा ना भूले हरे मटर की डाल बढाऊंगी तो आधा किलो हरे मटर लिया छिलका निकलके रहाँ पहले ग्राइंडर का जार में दरदर पिसके रेड़ी करणा पहले पीस लेते हूं ऐसे दरदर पिसके रेड़ी कर लिया चलता है नेक्स प्रोशेश में मटर को पीछ के रेडी किया, प्लेट में मिंकर लिया, सेम जार में टामेटो को प्यूरी बना लेती हूँ, टामेटो प्यूरी बना लिया, चलते हैं नेक्स प्रोश्योश में, गुचा मज ऑईल गरम होने के लिए रख देती हूँ, गरम होते ही, तेजबकता, एक दारची नी और एक एलाई ची एड़ कर दिया, साथ में एड़ करूँगी, आदा चमाज जीरा, फोड़ने आची तरह से, फ्राइ कर दूँगी, फ्राइ करने को बाद एड़ करूँगी, ओनियान, पनियान को कलर चेंज हने सब आची तरह को फ्राइ कर लूँगी, पनियान का फलका सब कलर चेंज हो गया, अभी आट करूँगी, जींजर काडली पेस्ट, एक चमाज, भी सेपन, कर्णे पाद, आट करूँगी, अली कौडर, रैट चिली पाषडर, धनिया पाषडर, राए मसला के साथ, निजर तरह केस्ट, रॉटेस्ट रॉटेस्ट जाने तर , अलीट रिचट जा है, अटित अजिए, राई मसला के सब, बाइ हो, बाई हो, यृच रिक रि कटली की ही जैसे ही फ्राइब हो गया इसमें आड़ करूंगी टोमिटो का पीवड़ी सारी मसाला को आची तरह से फ्राइब करूंगी जब तक नहीं साइट से फाइल गूल लीज होता देखी सेखते है बहुदी अच्चा.. coils हो गया सारी मसाला अची तरह से फ्राइ होके तक अभी आड़ करूंगी जो दरडर इक स्की Ain। भाड़ी हो . कुल रोगाइ मसाला के सारे मके दल ने में बहुद ही स्वाधी स्कूस्त होता है पानी दाल बढ़ाऊंगी और इसके लिए रदाई पानी आड़ करें। दास मिनेट लिए लगाके वाल कर लूँगी तो मटर कर डाल बनके रेडी हो जाएगा। अभी आड़ करोंगी टेस्ट कोड़ी नमक पले से नमक नहीं आड़ किया। नमक अड़ करके अथिता से मिक्स कर लिती हूँ। थोड़ा काड़ा लग रहे तो और एक ब्लस पानी आड़ कर देंगी। और थोड़ा पानी आड़ कर दिया। अब बाइल होते होते हैं और आड़ा हो जाएगा। अब लिट लगा के दस मिनीट कुख कर लेती हूँ। अब लिट लगा के दस मिनीट कुख कर लेती हूँ। खुड़ा सा गरम मसाला और एड़ करूंगी हारे धनिया। और अच्छे तरह से मिक्स कर लेती हूँ। गैस पान करके शर्प कर लेती हूँ। और अच्छे शर्प कर लेती हूँ। बादी श्वादीष्ट हरे मटर की दाल बनके रेड़ी हो गया। एक बाद जोरू ट्राई कीजिए और आप लोगे एक्स्पीरियंस में शर्प कीजिए। फिर मित्तिक नीव रेसिपी के सब तब तक के लिए बाई। थैंक्स पर वादी।